Hello friends, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel पर। मैं बबीता आप सभी का स्वागत करती हूँ। तो देखिए, आज बनाने वाली हूँ मैं आलू के पकोड़े। तो देखिए यहाँ पर कितने अच्छे टेस्टी हमारे पकोड़े बनकर और बिल्कुल फूले फूले हैं। देखिए कितने अच्छे से, जैसे कचौड़ी पूड़ी फूलती है ना, उसी तरह से फूल गए हैं ये। दिखाती हूँ मैं एक आपको तोड़कर। तो देखिए कितने बढ़िया हमारे स्वादिष्ट पकोड़े बने हैं। और मैंने इसको हरी खट्टी चटनी और ये टमाटो सॉस से इसको सर्व किया है। करते हैं शुरू। तो देखिए, सबसे पहले मैंने ये पांच आलू अच्छे से धोकर छील लिए हैं। हो सके तो एक ही साइज़ के आलू का इस्तेमाल करें, इससे जो पकोड़े बिल्कुल बढ़िया बनकर तैयार होंगे। तो देखिए यहाँ पर ये अब इनको काटना नहीं है, इस तरह से देखिए जैसे चिप्स बनाते हैं ना, उसी मशीन से मोटे पतले आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए अच्छी तरह से थोड़ा ध्यान देकर इसको कसना है। मैं दिखाती हूँ किस तरह से मैंने ये इनकी मोटाई। तो देखिए यहाँ पर ज़्यादा पतले नहीं हैं, बिल्कुल परफेक्ट बनके हमारे चिप्स बहुत ही अच्छी तरह से तैयार हो गए हैं यहाँ पर। तो देखिए इसी तरह से जो बाकी के बचे हुए आलू थे वो भी मैं इस तरह से कस लूँगी। और क्या होता है, इस इनको पानी में ही कसें, ताकि सभी को पता है कि आलू काला पड़ जाता है, उससे हमारे जो पकोड़े होते हैं अच्छे नहीं बनेंगे। तो यहाँ पर अच्छी तरह से इसको दो से तीन बार धोना है साफ़ करके। तो देखिए अच्छे से साफ़ करके धो लिए मैंने ये। अब इनको सुखाते हैं। तो सबसे पहले क्या करूँगी मैं, किचन टॉवल ले लिए मैंने, अच्छी सी कोई कपड़ा हो और इस तरह से देखिए चिप्स फैलाने हैं। एक एक चिप्स बिल्कुल अलग अलग फैलाना है, पानी नहीं रहना चाहिए इसमें। अगर पानी रहेगा तो बेसन अच्छे से नहीं पकड़ पाएंगे ये, इसलिए मैंने इनको साफ़ कर रही हूँ। तो देखिए दिखाती हूँ मैं किस तरह से थोड़ा सा ये ऊपर से भी नीचे से दोनों तरफ से साफ़ हो जाएंगे। इस तरह से कपड़े से इसको दबा दबा के इसका पानी जो है बिल्कुल खुशक कर लेना चाहिए। तो देखिए यहाँ पर मैं दिखाती हूँ आपको, बिल्कुल अच्छे से साफ़ हो गए हैं ये, कोई पानी नहीं रहा इस पर। तो अब बहुत अच्छे हमारे पकोड़े बनने वाले हैं। इसी तरह से मैं सारे आलू के जो चिप्स मैंने बनाए थे उनको अच्छे से साफ़ कर लूँगी। तो देखिए आइए शुरू करते हैं, बनाते हैं इसका बैटर। तो देखिए यहाँ पर मैं बैटर बनाने के लिए मैंने सबसे पहले एक कटोरी भर कर ये बेसन ले लिया है। एक कटोरी बेसन में मैं ये छोटी चार चम्मच भर के चावल का आटा ऐड करने वाली हूँ। चावल के और बेसन के जो मिलाकर हम पकोड़े बनाएंगे, बहुत अच्छे क्रिस्पी हमारे पकोड़े आज तैयार होने वाले हैं। तो देखिए अच्छे से इसको मिलाना है। उसके बाद ऐड करते हैं। तो सबसे पहले नमक और ये अजवाइन और चम्मच भर के चिली फ्लेक्स।
और ये सफ़ेद तिल एक चम्मच और आधी चम्मच हल्दी। हल्दी से कलर बहुत अच्छा हो जाता है। और देखिए ये बारीक कटा हुआ धनिया अच्छे से मिलाना है, थोड़ा थोड़ा पानी डालना है, एक साथ पानी का यूज़ नहीं करेंगे हम, थोड़ा थोड़ा डालकर करेंगे ताकि हमारा जो बैटर है पतला ना हो जाए। तो थोड़ा थोड़ा पानी का इस्तेमाल किया है। उसके बाद ना मैं बैटर बना लूँगी अच्छी तरह से चला के। ज़्यादा पतला भी नहीं रखना है और ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं रखना है। तो देखिए किस तरह से बनाती हूँ मैं बैटर। देखिए अभी नहीं मिला अच्छी तरह से, थोड़ी देर और चलाऊँगी मैं। बढ़िया करके चलाना है ताकि जो बेसन वगैरह में लम्स होते हैं वो निकल जाए। तो अब इसको रखते हैं, तैयार हो चुका है दो से तीन मिनट के लिए, ज़्यादा देर नहीं रखना, दो से तीन मिनट हो चुके हैं। अब मैंने इसमें दो चम्मच रिफाइंड ऑयल जो मैंने गर्म होने के लिए रखा था वो इसमें ऐड करने वाली हूँ। अच्छे से मिलाना है बढ़िया करके। तो देखिए बाज़ार जैसे बिल्कुल अच्छे स्वादिष्ट पकौड़े हमारे आज तैयार होने वाले हैं और बहुत इजी रेसिपी है, बहुत आसानी से घर में बन जाती है और खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगती है। तो यहाँ पर मैंने तेल गर्म होने के लिए रख दिया है, देखती हूँ थोड़ा सा बेसन छोड़कर तो तेल हो चुका है हमारा गर्म। अब देखिए डुबा डुबा कर बेसन में इसको और तेल में छोड़ना है। एक एक चिप्स लेंगे पकड़ के हमें अच्छी तरह से बेसन में डुबोकर डाल देना है कढ़ाई में। सबसे पहले मैं थोड़े ऐड कर रही हूँ इसमें। तो यहाँ पर देखिए पलट देते हैं इसको और हिलाते हुए बनाना है ताकि ये पूड़ी की तरह फूल जाएं। जल्दी से पलटना है। तो देखिए कितने अच्छे से ये पककर तैयार हो रहे हैं, बिल्कुल फूले फूले जिस तरह से कचौड़ी और पूड़ियाँ फूल जाती। देखिए मैं दिखाती हूँ आपको कितने बढ़िया से हमारे पकोड़े तैयार होने वाले हैं। चलाते हुए पकाना है साइड चेंज करके ताकि ये जल ना जाए। तो निकालते हैं, देखिए कितना अच्छा कलर हो चुका है और खाने में भी बहुत ही बढ़िया लगने वाले हैं। तो देखिए यहाँ पर निकाल लिए मैंने और इसी तरह से मैं और भी छोड़ने वाली हूँ। तो आपके डालेंगे कुछ ज़्यादा से। तो बारिश का मौसम हो, ठंड का मौसम हो, लंच डिनर जब भी मन करें आप बनाकर खा सकते हैं। तो देखिए बहुत सारे छोड़े थे मैंने, कित-, कितने अच्छे से फूल चुके हैं ये बिल्कुल पूड़ी की तरह। तो साइड चेंज करते हैं, दोनों साइड से अच्छे से पका लेना है। तो देखिए एक बार ज़रूर बनाकर खाएं, ये बहुत आसानी से बन जाते हैं और बहुत अच्छे लगते हैं खाने में भी, देखने में भी। अगर कोई मेहमान आए तो फटाफट से बना लें। पकौड़ी तो हम खाते ही हैं, साथ में पकौड़े भी बनाकर खाएं, अलग हटकर देखने में भी अच्छे और टेस्ट में भी अच्छे। तो यहाँ पर निकाल लेती हूँ, पक चुके हैं ये, ज़्यादा नहीं पकाने हैं इनको, ज़्यादा पकाएंगे तो ये कड़वे लगेंगे तो अच्छे नहीं लगेंगे।
देखिए यहाँ पर निकाल लिए हैं। तो आइए करते हैं इनको सर्व। तो सर्व करने के लिए मैंने प्लेट ले ली है और इसमें दो तरह की चटनी का इस्तेमाल किया है मैंने, ग्रीन चिली और टमाटो सोया सॉस। तो देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं हमारे ये पकोड़े और खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगते हैं। एक बार ज़रूर ट्राई करें इस तरह से पकोड़े बनाना। तो देखिए मैं दिखाती हूँ किस तरह से इनका अच्छे से कलर हो चुका है। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें और एक बार ज़रूर ट्राई करें इस तरह से पकौड़े बनाना।